आज हम सोडियम हाइड्रोक्साइड अर्थात NaOH, जिसको हम प्रबल क्षारक भी बोलते हैं, इसकी जानकारी प्राप्त करेंगे, जो टेंथ साइंस में अम्ल क्षार एवं लवण चैप्टर का बहुत महत्वपूर्ण पार्ट है। सोडियम हाइड्रोक्साइड NaOH किस तरीके से बनाया जाता है? तो सोडियम क्लोराइड का अगर हम जलीय विलयन लें और उसमें विद्युत प्रवाहित करें तो फिर ये वियोजित होकर क्या बनेगा? सोडियम हाइड्रोक्साइड बनेगा। मतलब अगर हम सोडियम क्लोराइड लेते हैं, उसका जलीय विलयन लेते हैं, ठीक है, मतलब लवण जल जिसको हम बोलते हैं, तो सोडियम क्लोराइड का जलीय विलयन, देखिए इसको यहाँ ब्राइन नाम भी दिया है, मतलब इसका जो सांद्र जलीय विलयन है उसको हम कहेंगे ब्राइन। तो सांद्र जलीय विलयन हमने लिया है सोडियम क्लोराइड का, और उसका क्या किया फिर हमने उसमें विद्युत प्रवाहित की, अर्थात सोडियम क्लोराइड की जल के साथ अभिक्रिया और विद्युत का प्रवाह हमने किया, तो विद्युत अपघटन की क्रिया के फलस्वरूप सोडियम हाइड्रोक्साइड प्राप्त होगा, जिसको हम कास्टिक सोडा भी बोलते हैं, और साथ में गैस के रूप में क्लोरीन और हाइड्रोजन भी प्राप्त होगी। तो इस तरीके से ये सोडियम हाइड्रोक्साइड का निर्माण होगा। क्लोरीन एनोड पर मिलेगी और हाइड्रोजन जो है वो कैथोड पर प्राप्त होगा। तो सोडियम क्लोराइड का अगर जलीय विलयन लेते हैं और सोडियम क्लोराइड का जलीय विलयन लेकर उसमें विद्युत प्रवाहित करते हैं तो यह वियोजित होकर सोडियम हाइड्रोक्साइड, क्लोरीन और हाइड्रोजन बनाता है। तो वियोजित होकर हमें सोडियम हाइड्रोक्साइड प्राप्त हो जाता है। अब ये जो हमें क्लोरीन प्राप्त हुआ है तो हम कह रहे हैं कि ये क्लोरीन हमें मिला, मतलब ये हुआ क्लोर, और जो हाइड्रोजन हमें मिला, सॉरी, जो हमें सोडियम हाइड्रोक्साइड मिला है वो क्या है? क्षार है। तो हम कहेंगे कि ये इस प्रक्रिया में चूंकि जो बनने वाले उत्पाद हैं वो क्लोरीन है, जो क्लोर है, और जो सोडियम हाइड्रोक्साइड है वो क्षार है, तो इस अभिक्रिया को हम कहेंगे क्लोर क्षार प्रक्रिया। मतलब यह है कि इस प्रक्रिया में जो बनने वाले उत्पाद हैं उसमें क्लोरीन है, क्लोर, और सोडियम हाइड्रोक्साइड है क्षार, तो इस प्रक्रिया को हम कह रहे हैं क्लोर क्षार प्रक्रिया। तो ये भी बहुत महत्वपूर्ण बात है कि इस प्रक्रिया को क्लोर क्षार प्रक्रिया क्यों कहते हैं। तो हम इसका जवाब देंगे कि इसमें क्लोरीन गैस एनोड पर मुक्त होती है, क्लोर, और साथ में इस प्रक्रिया के दौरान वियोजन के फलस्वरूप सोडियम हाइड्रोक्साइड भी बनता है जो कि क्षार है। तो इस प्रक्रिया को हम कहते हैं क्लोर क्षार प्रक्रिया। तो हमें बहुत निश्चित रूप से ये बात समझ में आ गई होगी कि जो सोडियम क्लोराइड है उसका हमने जलीय विलयन लिया, अर्थात जल के साथ अभिक्रिया कराकर उसमें विद्युत प्रवाहित की तो विद्युत अपघटन की क्रिया हुई और जो है हमारा सोडियम हाइड्रोक्साइड बनेगा जो कि प्रबल क्षारक है, और साथ में क्लोरीन और हाइड्रोजन गैस एनोड और कैथोड पर प्राप्त होगी। और इस प्रक्रिया को हम कहेंगे क्लोर क्षार प्रक्रिया, क्योंकि इसके अंदर क्लोरीन और क्षार के रूप में सोडियम हाइड्रोक्साइड प्राप्त होता है।
अब ये जो सोडियम हाइड्रोक्साइड होता है, इसके क्या मुख्य रूप से उपयोग हैं, हमें इसको देखना है, हम इसको देखते हैं। तो बेसिकली क्या है कि ये जो सोडियम हाइड्रोक्साइड है, हमें पता है कि इसको हम कास्टिक सोडा बोल रहे हैं। तो सबसे महत्वपूर्ण रूप से तो हम कहेंगे कि इसका जो उपयोग है वो है साबुन और अपमार्जक बनाने में। तो इसका जो महत्वपूर्ण उपयोग है वो है साबुन और अपमार्जक बनाने में। तो सोडियम हाइड्रोक्साइड का एक प्रमुख उपयोग है साबुन और अपमार्जक बनाने में। दूसरा इसका जो खास एक बड़ा उपयोग है सोडियम हाइड्रोक्साइड का, वो है कागज़ बनाने में। ये जैसे देखिए अखबारी कागज़ है, तो कागज़ बनाने में भी इसका उपयोग होता है। साथ ही इसका उपयोग जो कृत्रिम फाइबर है वो या रेयान बनाने में इसका उपयोग होता है। तो कृत्रिम फाइबर, रेयान आदि बनाने में भी इसका यूज़ होता है। और एक और इसका महत्वपूर्ण उपयोग है सोडियम हाइड्रोक्साइड का कि ब्लीचिंग पाउडर बनाने में भी इसका उपयोग होता है। साथ ही जो मेटल्स होती हैं, धातुएँ होती है, उनमें अगर ग्रीस लगाओ तो ग्रीस को हटाने में, डाई बनाने में, इसमें भी इसका उपयोग होता है। तो बेसिकली अगर हम इसके उपयोग की बात करें मुख्य रूप से तो साबुन और अपमार्जक बनाने में, जिसको हम कास्टिक सोडा भी बोलते हैं, तो साबुन और अपमार्जक बनाने में, कागज़ बनाने में, कृत्रिम फाइबर रेयान बनाने में और ब्लीचिंग पाउडर बनाने में, साथ ही धातुओं से ग्रीस हटाने में, डाई आदि बनाने में भी इसका उपयोग होता है। तो ये सोडियम हाइड्रोक्साइड जो है ये प्रबल क्षारक है। ध्यान रखिएगा कि अगर हम प्रबल क्षारक की बात करें तो वो सोडियम हाइड्रोक्साइड है और इसको हम कास्टिक सोडा भी बोलते हैं और इसका निर्माण जो है वो ब्राइन से होता है। ब्राइन हम किसको कहते हैं, हमने अभी बात की कि जो ब्राइन हम किसको कहते हैं कि जो आ, सोडियम क्लोराइड होता है, जिसको हम उसका सांद्र जलीय विलयन हमारा क्या कहलाता है, आ, ब्राइन कहलाता है। तो ये इसमें विद्युत प्रवाहित करते हैं, विद्युत अपघटन की क्रिया होती है और सोडियम हाइड्रोक्साइड जिसे हम कास्टिक सोडा भी बोलते हैं वह बनता है और क्लोरीन एनोड पर और हाइड्रोजन कैथोड पर मुक्त होती है। तो ये जो क्लोरीन एनोड पर बनी है ये एक ऑब्जेक्टिव हो सकता है कि हाइड्रोजन पर कौन सी गैस आती है, हाइड्रोजन कौन किस पर आता है तो हम कहेंगे कैथोड पर, और क्लोरीन किस पर आता है तो हम कहेंगे एनोड पर। और क्लोर क्षार क्यों कहते हैं, तो इसमें क्लोरीन बन रहा है, क्लोर और क्षार भी बन रहा है सोडियम हाइड्रोक्साइड के रूप में, इसलिए इसको क्लोर क्लोर क्षार प्रक्रिया कहते हैं। और कास्टिक सोडा के गुणों के बारे में हमको पता है कि वो साबुन और अपमार्जक बनाने में यूज़ होता है, कागज़ बनाने में, कृत्रिम फाइबर रेयान बनाने में, ब्लीचिंग पाउडर बनाने में, और साथ ही हमने कहा था कि धातुओं से ग्रीस को हटाने में और डाई आदि तैयार करने में भी इसका उपयोग होता है। धन्यवाद।